सबी को मेरा नमशकार आप सबका स्वागत करता हूँ मैं आज की ओनलाइन क्लास में आज हम 11 कक्षा के व्यवसाई अधेन विशे के अंतरगत कम्पनी की स्थापना और उसके विभिन चरणों के उपर चर्चा करेंगे मैं कुल्दी बीरवाल आप सबका आज की ओनलाइन क्लास में स्वागत करता हूँ तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी ओनलाइन क्लास तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि इस पार्ट में हम क्या सीखने वाले हैं हम चर्चा करेंगे परवर्तन के अर्थ के उपर परवर्तन की अवस्ताएं समा मेलन अथवा रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है उसको आज हम उस प्रोसेजर को हम सीखेंगे आज की ओनलाइन क्लास इस पॉइंट तक ही सीमित रहेगी इससे अगली आने वाली क्लास जो पार्ट टू कहलाएगी वो हम शुरू करेंगे व्यवसाय प्रारंब करना पार्शद सीमा नियम का अर्थ एमं विशे सामगरी पार्शद अंतर नियम का अर्थ एमं विशे सामगरी प्रविवरण का अर्थ एवं विशे सामगरी और पार्षद सीमा नियम तथा पार्षद अंतर नियम का अंतर तो ये पूरे के पूरे पार्थ का जो है वो एक उदेश्य है कि हमें ये ये पॉइंट सीख लेना है ताकि हमें पूरा का पूरा पार्ट जो है वो अच्छे से समझ में आ जाए तो चलिए बढ़ाते हैं टोपिक को सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि कम्पनी का अर्थ असल में है क्या तो भारतिये कम्पनी अधिनियम 1956 के अनुसार कम्पनी का अर्थ इस अधिनियम अधिनियम का अनुकर कानून बनाया गया कि अंतरगत निर्मित तथा पंजीकरित रिजिस्टर कम्पनी से है यह विद्देमान कम्पनी से है जो पहले सही है कम्पनी उसका पंजीयन रिजिस्ट्रेशन भारतिये कम्पनी अधिनियम 1982-86-1913 के अदिन हुआ हो तो यह भारती कमपनी अदिन हैं 1954 के अकोडिंग एक कमपनी की परिभाशा दी गई है यह इस परकार से बनाई गई है जिसका पंजी करण किया गया है या फिर पहले से यह है विद्यमान कोई कमपनी है जिसका पंजी करण भारती कमपनी अदिन है 1982-86-1913 के अदिन हुआ हो तो हम उसको कमपनी कहेंगे मिस्टर हेने क्या गया रहे है सैयूक्त कमपनी पूंजी लाब के लिए बनाई गई व्यक्तियों का एचिक संग है ठीक है तो कमपनी जो है वो पूंजी लाब के उदेशे के लिए जो है वो व्यक्तियों का एक एचिक संग है जिसकी पूंजी हस्तांत्रिनिये अंशों में विभगत होती है चोटे-चोटे हिस्सों में बटी वी होती है उसकी पूंजी एवं इसके स्वामीतव के लिए सदस्यता की अवशक्ता होती है तो अगर इसका हमें स्वामी बनना है तो हमें इस कंपनी के अंशों में अपने हिस्सेदारी दिखाने होगे तो ये कंपनी का जो है वो दो डेफिनेशन से हम अर्थ जो है वो इसका हमें असानी समझ में आ जाता है कुछ लोगों का इच्चिक संग होता है जिनका उदेश्य लाब कमाना होता है और इसकी जो पूंजी होती है जो पैसा वेवसाय में इसमें कंपनी में लगाया होता है वो सभी अंचों में विवगत होता है अंच क्या होता है पूंजी का जो पैसा वेवसाय को शुरू करने मे लगाया गया है उसका छोटे से छोटा हिस्सा जो है वो अंच कहलाता है शेयर कहलाता है पलस टू में इसको हमने डिटेल में पढ़ना है तो इसके स्वामितव के लिए मतलब इसका अगर हमें इसका लेना है तो हमें इसके सदस्य बनने क्या हुशकता होगी सदस्य बनने के ल जाता है फिर उसके बाद आ जाता है समामेलन जिसको रजिस्ट्रेशन कहा जाएगा और फिर व्यवसाइट प्रारम करना ये तीन हमारे चरण रहेंगे कपनी के स्थापना के आज की ओनलाइन क्लास में परवर्तन और समामेलन वाले टोपिक को हम कंप्लीट कर लेंगे चलिए सबसे पहले परवर्तन जिसको परमोशन कहा जाता है इसके लिए एक बड़ी अच्छी लाइन कही गई है कि एक विचार को चालू संस्था के रूप में परिवर्तित करने वाली प्रिकरिया को परवर्तन कहते हैं आप इस पुरी लाइन को याद रख सकते हैं और अपने एक परवर्तन कहते हैं थोड़ा और डिटेल में समझते हैं मिस्टर डूगल महोदे क्या कह रहे हैं परवर्तन दिमाग में आने वाले उस विचार के साथ शुरू हो जाता है जिससे किसी व्यवसाय को स्थापित किया जाना है जिससे किसी व्यवसाय को शुरू किया जाना है औ और जब तक वह है व्यवसाय एक चालू संस्तागे रूप में चलने वाली संस्ता जो चल रही है के रूप में अपना कारिये प्रारंब करने के लिए तैयार नहीं हो जाता तब तक चलता रहता है उसे परवर्तन कहा जाता है डिटेल में और थोड़ा सजाते हैं आज जबकि परतियोगता अपने चरन सीमा पर है किसी व्यवसाय की स्तापना करना उतना आसान कारिये नहीं है जो व्यक्ति अत्वव व्यक्तियों के समू व्यवसाय स्तापित करना चाहता है उसे गहन सोच विचार करके नीने लेने की अवशक्ता होती है गहन अध्यन करने के बाद में स्तापित किये जाने वाले व्यवसाय की ही सफलता की उमीद की जा सकती है अब यहाँ प्रिशन यह है कि गहन अध्यन किस के बारे में होना चाहिए गहन अध्यन मुख्यतर व्यप्यार के परकार आकार स्थान स्वामितव पूंजी इतियादी के बादे में किया जाना चाहिए एक व्यवसाई काई की स्थापना के लिए किये जाने वाले प्रवर्तन प्रयतन जो किये जाते हैं सामोही करूप से जो किये जाते हैं हम उनको प्रवर्तन कहते हैं प्रमोशन जो व्यत्ती यह काम करता है उसे प्रवर्तक कहते हैं परवर्तक एक व्यवसाई की स्थापना की संभावना को जनम देता है मतलब शुरुवात में वही सोचता है सारी जीजे और उसे स्थापित करता है आज बढ़ती हुई परतियोगता तथा अधिकादिक सरकारी हस्तक शेप के कारण नवीन व्यवसाई की स्थापना करने का काम काफी मुश्किल हो गया है इसके लिए विशेशुग्यों की सेवा ली जाने लगी है कुछ व्यक्ति यत्वत संस्ताइं परवर्तन के काम में शामिल है ये नए-नए विचार खोषते हैं और उने सरतक बनाने की विधियां भी त्यार करते हैं ऐसा करके विवसाई का परवर्तन करके उसे इच्छुख व्यक्तियों को बेच देते हैं मतलब जो व्यवसाई करना चाते हैं लेकिन वैचाईरेर्क रूप से वो उतना सारा सभी कारिये नहीं करना जाते हैं तो कुछ कमपनियां समस्ताइं कुछ व्यक्ति जो हैं वो ये कारिये कर रहे हैं तो परवर्तन का क्या आर्थ हो गया? परवर्तन का अभिप्राय उन सभी क्रियाओं से हैं जो एक व्यवसाईक इकाई को अस्तितव परदान करती है सबसे पहले किसी व्यक्ति अत्वब व्यक्तियों के समू के मस्तिक्ष में किसी व्यवसाई के स्तापना का विचार उत्पन होता है इसके बाद इस विचार को वास्त्विक्ता में बदलने के लिए कुछ प्रारंबिक कारियों को पूरा करना पड़ता है क्या हो सकते हैं अगर उधारण के लिए हम बात करने जैसे तैयार माल का करे विक्रे कच्चे माल को तैयार माल में परिवर्टन करना जिसको निर्मानी वेवसाई कहते हैं सेवाएं परदान करने वाला वेवसाई जैसे के ट्रांस्पर्ट कंपनियां इस परकार का तो कुछ ना कुछ ऐसे दिमाग में आता है फिर हम उसको शुरू करते हैं तो परवर्तन का क्या मतलब हो गया? उन सभी किरियाओं के योग से जो एक कमपनी को अस्तितव परदान करने के लिए जरूरी होता है. तिक है, हर वो कारिय किया गया, जिससे एक company का अस्तितों में आ जाएगी, वो परवर्त NFL का लाएगा और परवर्तक कौन हो गई? वे व्यक्ति यव्यक्तियों का समूख जो एक व्यवसाई की काई को अस्तितों में लाने के लिए विभीन परकार के परता है हम उसको परवर्तक कहेंगे चलिए अब परवर्तन की अवस्ताओं के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं कि परवर्तन की अवस्ताओं जो हैं वो stages of promotion कितने परकार की हैं सबसे पहले नए विचार की खोज व्यवसाई का विचार मस्तिक्ष में आने से लेकर व्यवसाई को चालू हालत में लाने तक की जाने वाली सभी क्रियाएं जो हैं वो परवर्तन के अंतरगत आती हैं तो हम इनको चार यह सो में बाढ़ देते हैं सबस की परवर्तन का काम नए विचार की खोज से प्रारंब होता है हमने इसके अर्थ में भी है पड़ा है एक नया व्यवसाई प्रारंब करने का विचार बाजार में किसी विशेश वस्तु की लगातार पूर्ती में कमी को देखकर उत्पन हो सकता है मार्केट में देखा हमने क कि बहुत अधिक डिमांड है और उसकी पूर्ती उतनी नहीं है लोगों को वो उतनी मात्रा में अवेलेबल नहीं हो रहा यह सबी लोगों को अवेलेबल नहीं हो रहा तो एक विचार उत्पन होगे क्यों ना सैनेटाईजर बनाने के लिए एक व्यवसाई शुरू किया जा या किसी ऐसे उत्पाद से संबंदित हो सकता है जो पहले से ही बजार में है ही नहीं वो भी एक विचार उत्पन हो सकता है जरूरत के इसाब से ये वली चीज भी जो है वो मार्केट में लोगों के लिए अबिलेबल होनी चाहिए तो वो भी एक विचार आ सकता है किसी के विमान में नए विचार की खोज में पेशिवर अविशकार करता जो परफेशनल इन्वेंटर्स हैं व्यापारिक संग जो ट्रेड एसोसियेशन्स है सरकारी संस्तान गवर्मेंट विवरोस जो है या पत्रिकाएं आदी की भी साहता ली जा सकती है वहाँ से मलब डाटा कलेक्ट करके इस कदम पर प्रारंबिक जाच करके यह पता लगाया जा सकता है कि व्यवसाई को सफलता पुर्वक ढंक से चलाया जा सकता है अत्वा नहीं व्यवसाई की सफलता के बारे में संतुस्ट हो जाने पर ही आगे की कारवाई हमें करने चाहिए या की जाती है फिर दूसरे हमारे स्टेज आता थी है विस्तरित जाच परताल डिटेल इन्वेस्टिगेशन प्रारंबिक जाच परताल कर लेने के बाद वास्त्विक स्थिति ज्याद करने के लिए विस्तरित जाच परताल की जाती है इसके अंतरगत संबंदित उत्पाद की बजार की मांग कच्चे माल की उपलब्धता कच्चे माल की लागत परतियोगिता की संभावना, उत्पाद की भिक्री कशेतर संभावित विक्रे मुले, संभावित लाब संबंदि यह सारी की सारी जानकारियां फिर साथि साथ पून्जी प्राप्ती की संभावना है पून्जी की कितनी आवशक्ता पड़ेगी श्रमिकों की उपलब्दता है या नहीं है, व्यवसाई का कितना बड़ा आकार रहेगा, व्यवसाई कौन से स्तान पर स्तापित किया जाएगा, ये सारी की सारी बातें शामिल की जाती है इन सभी तत्यों के बारे में विश्तरित विचार विमर्ष करके एक रिपोर्ट त्यार कर ली जाती है, जिसे प्रजेक्ट रिपोर्ट कहा जाता है, इस रिपोर्ट को सरकार से लाइसेंस वर विद्प्राप्त करने के लिए भी काम में लाया जा सकता है यदि report में नए विचार के पक्ष में निर्ने दिया जाता है तो आगे की कारवाई की जाती है अन्य था इस विचार को यहीं पर छोड़ दिया जाता है और नए विचार पर कारिय करने शुरू कर दिया जाता है तो second stage तो यह होगी है हमारी फिर third stage आ जाती है विबिन साधनों का एकत्री करन परवर्तक नए विचार के अधार पर स्तापित किये जाने वाले व्यवसाई की सफलता से संतुस्ट हो जाने के बाद उस विचार को वास्तिविक रूप देने के लिए विबिन साधनों को एकत्रीत करना शुरू कर देते हैं जैसे कि कच्चे मालका अनुबंद कर लेना, भवन, मशिनरी, आदी यह सभी की सभी जो है वो यह विशेशक्यों की राई लेना, अन्य व्यक्तियों की राई लेना पूंजी उपलप्त करवाना बहुत जरूरी होता है, इस कारिये के लिए वितने ओजन फाइनेंशल प्लानिंग की जाती है, इसके अंतरगत कुल अवश्यक पूंजी की मात्रा, कहां से वो पूंजी हमें प्राप्त होगी, पूंजी इकठी करना इत्यादी निश्चित किय जाता है, यदि पूंजी अंशत्वा रेंड़ पत्र के द्वारा प्राप्त की जानी है, तो अंश्यों रेंड़ पत्रों के प्रकार निश्चित कर लिये जाएंगे, इस समंद में बैंक इत्यादी से अनुबंद कर लिया जाएगा, सावर्जनी कंपनी की दशा में के स्तापना का दूसरा चरण होता है, इसके अंतरगत कुछ प्रारंबिक करिया है, संपन करने के परपत्रों को रेजिस्टर कर ले में जमा करवाना होता है, इसके परपत्रों को रेजिस्टर कर ले में जमा करवाना होता है, इसके परपत्रों को रेजिस्टर कर ले में जम वाले प्रलेक, निर्धारित शुल्क का बुगतान करना और पूंजी अभीदान तो ये चार हिस्सों में रेजिस्टिशन वाले जो है वो हिस्से को हम बाट रहे हैं और अब इनी चार हिस्सों को हम थोड़ा डीटेल में समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहले आ जाते हैं हम मुख्याले किस राज्य में होगा यह निर्णे कंपनी के परवर्तकों द्वारा लिया जाता है परवर्तक कौन होते हैं जो कंपनी को स्तापित करते हैं ऐसा करना इसलिए अवश्क है कि कंपनी का पंजीकरण उस राज्य के रिजिस्टरार के यहां होता है जिस राज्य में कम्पनी का पंजीकरित करले स्थित होता है फिर कम्पनी का नाम निश्चित करना कम्पनी के नाम का चुनाव करना इसलिए अवश्यक है कि नाम निर्धारित करने से पुरूर रजिस्टरर के करले में इस बात की जनकारी प्राप्त कर ली जाए कि क्या प्रस्तावित नाम के स् सरकार के द्रिष्टी से अनुची इतना जराए एक बात जरूर ध्यान लखने है कि कंपनी के नाम के अन्त में लिमिटेड शब्द का प्रयोग जरूर किया जाना चाहिए फिर IDRA 1951 के अंतरकत लाइसंस प्राप्त करना देश के संतुलित विकास को ध्यान में रखते वे सरकार ने उक्त अधिनियम पास किया तथा 1953 के में इस अधिनियम में कुछ चंशोदन यानि कुछ चेंजेज करें कुछ उधार किया यदि कंपनी किसी ऐसे विवसाई को स्तापित कर करने जा रही है जिसे इस अधिनियम के अंदरकत लाइसंस प्राप्त करना अनिवारी है तो सबसे पहले के अंदर सरकार के व्यापार एवं उध्योग मंतराले नई दिल्ली के सचीव के पास application बेज कर वो लाइसंस प्राप्त करना चाहिए फिर आवशक नुक्तिया करना अ अब ये पार्षद सीमा नियम क्या होता है अभी हम डिटेल में इसको पढ़ेंगे तो ये कुछ नियुक्तियां जरूर कर लेने चाहिए फिर प्रामुक प्रलेक तियार करना कुछ important documents होते हैं जो company पार्षद सीमा नियम तथा पार्षद अंतर नियम तियार किये जाते हैं उन company के परवर्थ तक उस राज्य के company के रेजिस्टर के पास में जहां company का रेजिस्टर कारेले स्तापित करना है company के registration के लिए प्रात्नाबतर प्रस्तूत कर लेता तो ये कुछ प्राड़म विक्रियाएं हम करते हैं registration के टाइम फिर हमारा दूसरा point था रेजिस्टरार के पास प्रस्तूत किये जाने वाले प्रलेख कौन-कौन से हैं सबसे बहला आ जाता हमारा पार्षद सीमानियम Memorandum of Association काफी important हमारा document है इसके अंतरगत जो है वो किसी भी company का समामेलन पार्षद सीमानियम के बगर हो ही नहीं सकता यह अधिनियम के अंतरगत company के उदेश्यों को परिभाशित करता है कि company किस उदेश्य के लिए बनाई जा रही है और अधिकारों के सीमा भी निश्चित कर सीमानियम में अधारवुद बाते होती हैं और केवल उनी के अधार पर company का registration की स्विकृति दी जाती है सावरजनिक company की दशा में कम से कम साथ और निजी company की दशा में कम से कम दो व्यक्तियों द्वारा इस पार्षद सीमानियम पर signature किये जाते हैं और परते signature करने वाले को कम से कम एक company का share जरूर लेना होता है फिर दूसरा पार्षद अंतर नियम एस परलेक में पार्षद सीमानियम में दिये वे उदेशियों की पूर्ति के लिए तथा company को सुचारों रूप से चलाने के लिए बनाएगे नियमों का उलेक किया जाता है इस परलेक पर उन सभी होता है मतलब प्रिंट किया होता है और पहराग्राफ में विभक्त होता है सावजनी कंपनी के लिए अंतर नियम त्यार करना अवशक नहीं है यह दिवह चाहे तो इसके स्तान पर सारणी ए जिसको टेबल ए बोलते हैं स्विकार कर सकती है ऐसी दशा में पारसत स्रियमा नियम को रिजिस्टर के पास बेजते समय बिना अंतर नियमों के रिजिस्टर लिख देना जरूरी होता है तो यह पहले वाला जो पाइंट आप वो बहुत जरूरी है लेकिन अगर सा कारेले के स्थान तदस्तीती की सूचना भी रिजिस्टर का ले पर देनी पड़ती है कारेले में यह सूचना रिजिस्टेशन के बाद 30 दिन के अंदर भी दी जा सकती है तो विदिन 30 दिन आपको यह जरूर देना है फिर संचाल को की सूची लिस्ट अब डारेक्टर उन व विवरण लिखा जाता है निजी कंपणी कि दशे में या सूचना भीजनी आवशक नहीं है पिर संचालकों के लिखिट सहंती, पिर युगःता अंशियों के सम में वचण संचालकों की लिखित सहमती के साथ सथ एक दूसरी सूचना भी निरधारित फारम पर वेजनी होती है जिसमें संचालकों की ओर से योगता अंशों को लेने तदा उनके भुगतान करने का वचन होता है अब योगता अंश क्या होते हैं? यह वह अंच होते हैं जो अधिनियम के प्रावधानों के अंतरगत प्रस्तावित कंपनी में संचालकों की भागेदारी को सुनश्चित करने के लिए उनके द्वारा खरीदे जानने जरूरी होते हैं जो हमने पार्षत सीमानियम पहले point के अंदर पढ़ा था ना कि हस्ताक्षर करता को जो है किक अंच लेना जरूरी होते हैं इसी प्रकार से संचालकों को भी योगेता अंच लेने जरूरी होते हैं फिर हमारा अगला point आ जाता है प्रबंदक व्याव स्थापकों के साथ प्रारंबिक अनुबंध जो एग्रिमेंट उनके साथ में होगा यह दि कंपनी के प्रबंदक व्यवस्ता संचालक प्रबंध संचालक मैनेजर सचिव कोशा देक्ष्ट दवारा की जाती है तो इन सभ के पास में भैजनी होती है कि रजिस्ट्री के लिए सभी वैधानिक आवशक्ताओं की पूरती की जा चुकिया मतलब सभी डॉकॉमेंट हमने पूरे कर दी है तो यह दूसरा स्टेप होगया कमपणी के रिश्टेशन के लिए फिर हमारा तीसरा आ जाता है स्टेप इसमें निर्धारिक शुल्क का भुखतान करना तो जो पिछले स्लाइड के अंदर जो सभी के सभी प्रपतर दिये हुए थे और निर्धारिक शुल्क भी कंपनी को रिष्टरार के पास जमा कराना होता है उनके साथ में यह है भारतीय रिजर बैंक RBI में भारत के सरकारी खते में जमा किया जाता है कंपनी अधियनियम की दस्वी सुची में इस शुल्क की जो है वो रेट जो है दरें जो है वो दी गई है डीटेल में उप्रयोक्त कारवाई पूरी हो जाने के पास रिष्टरार कारेले के समामेलन समंदी प्रलेखों का निरक्षन वे जाच करता है वो जब वैसंतुस्ट हो जाता है कि सभी आवश्यक वैधानिक कारवाईयां पूरी कर लेगी हैं सभी डोकमेंट ठीक हैं सभी डोकमेंट दे दे दिया जाता है ठीक है तो भारतिय कंपनी अजिनियम की दस्वी सूची में शुलकों की दर्थ दी गई है और समा मेलन का परमान पत्र दे दिया जाता है जिसको CIN बोलते हैं और अब इसका एफेक्ट क्या पड़ता है कंपनी एक रजिस्टर संस्ता बन जाती है रजिस्टेशन के परमान पत्र को नयले में कंपनी के अस्तितव के रूप में प्रस्तूत किया जा सकता है company एक कानूनी कृत्रिम व्यक्ति बन जाती है और उसका अस्तितव सदस्यों से अलग माना जाने लगता है जिसकी एक अलग stamp होती है यह हम सभी जानते हैं कि वेपार और वेपार चलाने वाला दोनों अलग अलग होते हैं अरिस्टेशन करने के बाद में यह हमारा concept जो है वो लागू हो जाता है company का एक अस्तितव स्थाई हो जाता है और इसकी प्राप्त करते ही company जो है वो अपना वेपार शुरू कर सकती है फिर हमारा जो चोथा जो था अरिस्टेशन के अंदर जो step था हमारा चोथा पूंजी अभीधान capital subscription तो अब इसके बारे में detail में हम जान लेते हैं एक निजी company या फिर एक सावर्चनी company जिसमें अंश पूंजी नहीं हो समामेलन के तुरंत पस्चात यानि के registration के तुरंत पस्चात अपना वेपार आरंब कर सकती है आते पूंजी अभीधान अवस्ता जो हम अभी point पढ़ रहे हैं और व्यापार आरंब करने की अवस्ता अंश पूंजी वाली सावर्चनी company पर ही लाग होते हैं तो जिसने अपना पैसा अंश पूंजी के द्वारा इकठा करना है उनके उपर ये point जह वा लाग होता है पूंजी अभीधान अवस्ता के अंतरगत परवर्तकों को अवशक पूंजी एकत्रीत करने के लिए क्या करना पड़ता हैं कंपनी जनता को प्रविवरण जारी करती है और उसकी एक प्रती यानि उसकी कोपी रिजिस्टरार को भेजती है अंशों के लिए आवेधन पत्र कंपनी का बेंकर प्राप्त करता है यदि कंपनी को नियूंतम अभीधान प्राप्त हो जाता है नियूंतम अभीधान का मतलब हो गया कंपनी अधिनियम दुवारे नियूंतम अभीधान राशी जारी किये गए अंशों के नब्बे परतीशत के ब्रापर नेश्रित की यह निकि जितनी पूंजी हमें चाहिए थी अगर उसका नब्बे परतीशत हमें जो है आवेधन पत् बेज दिगा जाता है यदि कंपनी प्रेविवरंड जारी करने की तिति के 120 दिन के अंदर नियूंतम अभीधान राशी प्राप्त करने में ऐसा मर्त होती है तो कंपनी अंशों का आवंटन नहीं कर सकती मलों जिन्होंने अप्लिकेशन दी है कि हां मैं इस कंपनी का इंश् से उनको बोलते हैं उनको हम उनका पैसा वापिस कर देते नियूंतम अभीधान राशी से क्या व्यविवरंस होने वाली उस नियूंतम राशी से है जिसका उलेक प्रेविवरंड में किया जाता है जब सावरजनी कंपनी जंता को अँश्य करती है तो वह अपने अंशों का आवंटन तब तक नहीं कर सकती जब तक उसे नियुंतम अभिदान प्राप्त ना हो जाए ये नियम है कमपनी द्वारा खरीदी गई या खरीदी जाने वाले संपत्ति का भुकतान करने के लिए ये राशियां जुटाई जाती है प्रारंबिक खर्चे जो होते हैं या फिर अभिगोपन कमीशन इत्यादी के बुकतान करने के लिए हम पुझी जुटाते हैं और प्रयोक्त दोनों उदेश्यों है तो कमपनी द्वारा उधार ली गई राशिय की वापसी की अदाईगी के लिए हम करते हैं कारिये शील्प मुझी के लिए हम इंगठा करते हैं मनलब जो कारिये हमने शुरू करने जिसके लिए हमने कमपनी शुरू की है नियूंतम राशी का էन केवल नकद माना जाएगा इसमें वह दन शामिल नहीं किया जाएगा जो नकद के रूप में अन्य रूप से दिया जा रहा हूँ जैसे कि बिल्डिंग जो है वो गिफ्ट में जो है वो किसी परवर्तक या किसी अंचालक ने जो है वो कंपनी को दे दी हम उसको नहीं मानते हैं यदि कोई अंच पूंजी वाली कंपनी प्रेविवरन का निर्गमन नहीं करती है तो उसे अंचों या रिंड पत्रों के प्रथम आबंटन के कम से कम तेन दिन पहले स्थाना पन विवरन रजिस्ट्रार के पास में रजिस्टरी के लिए भेजना आवशक होता है इसके अंतरगत, इसके उपरांत उसे अबंटन यानी कि सामानने प्रिकरेशंग सरा आपयंटन पतर भेजना अंश परमान पतर निरग tough करना इत्यादी यह सारी कि सारी चिछें पूरी करने होती है तो आज की online class में इतना ही, अगली online class जो इसी का second part रहेगा, उसमें हम website कैसे प्राराम करते हैं, उसके बारे में हम जिकर करेंगे, आप सब के लिए आज की online class का ग्रैक करेंगे उमीद करता हूँ, आप सबी ने ध्यान से सुनाओगा, और किस परकार से हम company की स्तापना करते हैं, उसके बारे में आपने जो है वो अच्छे परकार से जो जानकारी ले लियोगी, आज की online class में हमने परवर्तन का अर्थ, company का अर्थ समझा, परवर्तन की हमने जो है वो विवस्ताओं के बारे में पढ़ा कि नई विचारों की खोज की जाती है, फिर विस्तरी जांस परदाल कर लेते हैं, फिर जो साधन हमें जुर्त होती हैं, उनको हम इकठा कर लेते हैं, और वित विवस्ता कर लेते हैं, जो पैसे के हमें अवशकता होती है, साथ ही साथ आप सबने ध्यान से सुनाओगा और अच्छे परकार से समझ गई होंगे। अगली ओना एकलास तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजिए, आप सब का हार्दिक धन्यवाद।